नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। मैं रानी गुप्ता आपके साथ और बड़ी खबर पश्चिम बंगाल से आ रही है। आपको बता दें कि पश्चिम बंगाल की CM mamata banerjee ने एक बड़ा ऐलान किया है। दरअसल उन्होंने सीधे तौर पर महागठबंधन का ऐलान कर दिया है और ये कहा है कि 2024 के चुनाव में वो नीतीश कुमार, अखिलेश यादव समेत हेमंत सोरेन के साथ चुनाव लड़ेंगी। इसी के साथ ही ये भी उन्होंने कहा है कि जिस तरीके से प्रधानमंत्री Modi के द्वारा central vista project बना है और यहाँ पे सुभाष चंद्र बोस की जो मूर्ति स्थापित की जा रही है उसके उद्घाटन के लिए mamata banerjee को निमंत्रण दिया गया था, लेकिन mamata banerjee ने इसे खारिज कर दिया और ये कह दिया कि क्या मैं उनकी बंधुआ मजदूर हूं। इसी के साथ ही देखने को मिल रहा है कि जहां विपक्ष लगातार central vista project को लेकर के बौखलाई हुई है, तो आज mamata banerjee की भी बौखलाहट साफ नजर आ गई, क्योंकि modi government की ओर से, सेंट्रल गवर्नमेंट की ओर से उन्हें इसके आमंत्रण के लिए न्योता भेजा था, लेकिन उन्होंने इसको ठुकरा दिया। इसी के साथ ही जिस तरीके से उन्होंने महागठबंधन का ऐलान किया, इशारा किया, लेकिन इन सब के बीच में उन्होंने जहां अखिलेश यादव का नाम लिया, नीतीश कुमार का नाम लिया, तो यहां पर वो Rahul Gandhi या फिर Congress पार्टी का नाम लेते हुए नहीं दिखाई। जिसके बाद राजनीतिक विशेषज्ञ ये कह रहे हैं कि जो लगातार उपराष्ट्रपति चुनाव को लेकर के जो तनातनी बनी हुई है Congress पार्टी और mamata banerjee के बीच, ये उसका नतीजा है कि आ, mamata banerjee ने तो सभी पार्टियों के साथ हाथ मिलाने और महागठबंधन को लेकर ऐलान किया, लेकिन Congress पार्टी का नाम उन्होंने नहीं लिया है। आपको बता दें कि देखने को मिला था mamata banerjee हाल ही में दिल्ली भी आई थी, लेकिन उन्होंने राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू से मुलाकात की। इसी के साथ ही उन्होंने प्रधानमंत्री Narendra Modi के साथ भी मुलाकात की थी, लेकिन Sonia Gandhi से वो मुलाकात नहीं की। दरअसल जिस तरीके से उपराष्ट्रपति का चुनाव हुआ था, वहां पर देखने को मिला था कि mamata banerjee की सहमति नहीं ली गई थी और Congress और अन्य दलों ने अपने सहमति से मार्गरेट अल्वा का नाम तय कर दिया था, जिसके बाद लगातार नाराजगी देखने को मिल रही थी और mamata banerjee ने तो सीधे तौर पर इस चुनाव से दूरी बना ली थी और उन्होंने अपने पार्टी के नेताओं को भी हिदायत दी थी कि वो उपराष्ट्रपति चुनाव में वोट नहीं करेंगे, यानी कि सीधे तौर पर पूरी तरीके से उन्होंने उपराष्ट्रपति चुनाव को लेकर के दूरी बना ली थी। लेकिन जहां देखने को मिला था कि राष्ट्रपति चुनाव में उन्होंने द्रौपदी मुर्मू का समर्थन किया था और उनके फेवर में वोट भी दिया था, तो इसी सब चीजों को देख करके राजनीतिक विशेषज्ञ ये मान रहे हैं कि अगर 2024 के लोकसभा चुनाव में महागठबंधन एक बार फिर से होता है तो mamata banerjee Rahul Gandhi से दूरी बना सकती है। आपको बता दें कि पश्चिम बंगाल की CM व टीएमसी प्रमुख mamata banerjee एक बार फिर से केंद्र सरकार पर निशाना साधती हुई नजर आई। दिल्ली के Kartavya Path पर आज शाम होने वाले नेताजी सुभाष चंद्र बोस के प्रतिमा लोकार्पण समारोह के न्योते की भाषा पर नाराजगी जताते हुए mamata banerjee ने कहा कि वो कोई उनकी बंधुआ मजदूर नहीं है। वहीं mamata banerjee ने कहा कि दिल्ली में नेताजी की नई प्रतिमा बनाने का मुझे बुरा लगा है, पुरानी प्रतिमा का क्या हुआ। दूसरा ये कि जिस ढंग से मुझे कार्यक्रम में शरीक होने का न्योता दिया गया वो भी अच्छा नहीं है। दिल्ली में नेताजी की प्रतिमा के उद्घाटन समारोह को लेकर मुझे एक अपर सचिव का पत्र मिला। इसमें कहा गया कि प्रधानमंत्री आज प्रतिमा का उद्घाटन करेंगे, कार्यक्रम शुरू होने से पहले आप वहां मौजूद रहें। इस भाषा पर आपत्ति प्रकट करते हुए mamata banerjee ने कहा कि मैं क्या उनकी कोई बंधुआ मजदूर हूं। इसी के साथ ही उन्होंने कहा कि अन्य कहीं सम्मेलन होता है, शिकागो या फिर चाइना में, तो फिर मुझे शिरकत करने के लिए आमंत्रित क्यों नहीं किया जाता। बता दें कि mamata banerjee ने बांग्लादेश की प्रधानमंत्री sheikh hasina की हालिया भारत यात्रा के वक्त उन्हें मुलाकात के लिए केंद्र सरकार द्वारा आमंत्रित नहीं करने पर भी नाराजगी जताई है। mamata banerjee ने गुरुवार को कहा कि उन्हें बांग्लादेश की प्रधानमंत्री sheikh hasina की भारत यात्रा का हिस्सा बनने के लिए आमंत्रित नहीं किया गया। साथ ही उन्होंने कहा कि केंद्र सरकार की इसकी आलोचना करती हूं। वो ये जानना चाहती हैं कि BJP के नेतृत्व वाली केंद्र सरकार sheikh hasina से उनकी मुलाकात को लेकर चिंतित क्यों है। आपको बता दें, टीएमसी के विशेष सत्र को संबोधित करते हुए mamata banerjee ने यह भी कहा कि बांग्लादेश की प्रधानमंत्री sheikh hasina के साथ मेरे अच्छे संबंध हैं, लेकिन केंद्र ने मुझे उनकी यात्रा का हिस्सा बनने के लिए आमंत्रित नहीं किया। ममता ने हसीना से मुलाकात के लिए आमंत्रित नहीं करने पर केंद्र सरकार को नाराजगी व्यक्त की है। इसी के साथ ही आपको बता दें कि mamata banerjee ने यह भी कहा कि 2024 में हम एक साथ चुनाव लड़ेंगे जो बंगाल से शुरू होगा। हेमंत सोरेन, अखिलेश यादव, नीतीश कुमार, मैं और अन्य दोस्त सब एकजुट होंगे। फिर देखते हैं कि BJP सरकार कैसे बनाती है। BJP सरकार की देश को अब जरूरत नहीं है। आपको बता दें, देखने को मिला था कि 2019 में भी महागठबंधन किया गया था। तमाम विपक्षी पार्टी जो एक दूसरे के खिलाफ हमेशा बोलती हुई नजर आई है, चाहे फिर वो मायावती की बीएसपी पार्टी हो, अखिलेश यादव की पार्टी हो, Sonia Gandhi हो, तमाम राज्य के छोटे बड़े स्तर की जितनी भी पार्टियां थी सब एकजुट हो गई थी। इसको महागठबंधन का नाम दिया गया था और उस समय भी यही कहा गया था कि लोकसभा चुनाव में Modi सरकार नहीं बनने देंगे, यानी कि एक बार फिर से Modi सरकार की कोई ज़रूरत नहीं है। देश की जनता भी यही चाहती है कि Modi सरकार ना बने। लेकिन इसके बावजूद देखने को मिला कि 2019 में एक बार फिर से modi government बनी और इसी के साथ ही Modi के नेतृत्व वाली BJP को बहुत ज़्यादा संख्या में वोट भी हासिल हुए। और एक बार फिर से mamata banerjee ऐलान कर रही हैं कि 2024 में वो फिर एक साथ आएंगे, तमाम पार्टियों के साथ आएंगी और ये जो शुरुआत है वो बंगाल से होगी, यानी कि 2024 के लिए उन्होंने महागठबंधन का ऐलान कर दिया है। लेकिन उन्होंने Congress पार्टी से दूरी बनाई है। इसको लेकर के लोग यही कह रहे हैं कि हालिया में जिस तरीके से जो आपसी तंज देखने को मिल रहा है Congress पार्टी और mamata banerjee के बीच, उसका ये नतीजा हो सकता है। इसी के साथ ही आपको बता दें कि अखिलेश यादव की काफी करीबी दिखाई दे रही है mamata banerjee, क्योंकि लगातार 2022 के विधानसभा चुनाव में वो यूपी भी आई थी। यूपी में उन्होंने अखिलेश यादव के समर्थन में एक रैली को भी संबोधित किया था। लेकिन इसको लेकर भी राजनीति शुरू हुई थी, जहां mamata banerjee खुले तौर पर यूपी में गई थी और यूपी में रैलियां भी उन्होंने की थी, लोगों को संबोधित भी किया था अखिलेश यादव के साथ मिल करके। तो इसको लेकर के तमाम लोगों ने ये भी कहा कि ये mamata banerjee जो है यूपी में चली जाती हैं, कहीं और हिस्सों में चली जाती हैं रैली करने के लिए। जब यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जाते हैं बंगाल में इसी तरीके से रैली को संबोधित करने के लिए, चुनावी रैली को संबोधित करने के लिए, तो उन्हें प्रवेश नहीं दिया जाता, उनके हेलीकॉप्टर की लैंडिंग भी नहीं करने दी जाती। यानी कि जो तानाशाही है वो mamata banerjee की दिखाई देती है। mamata banerjee तो चाहती है कि वो किसी भी स्टेट में खुले तौर पर घूमे, हर प्रोग्राम में उनको इनवाइट किया जाए, लेकिन वो खुद बंगाल में चुनावी माहौल जब होता है तो किसी अन्य दल को अपने प्रदेश में नहीं आने देना चाहती। यानी कि देखने को मिला था कि कैसे योगी आदित्यनाथ का काफिला उन्होंने रोक दिया था, हेलीकॉप्टर की लैंडिंग रोक दी थी, क्योंकि जो भारी क्रेज था वो कहीं ना कहीं योगी आदित्यनाथ का पूरे भारत में था और इस बात का mamata banerjee को डर था कि अगर योगी आदित्यनाथ जाकर के चुनावी जनसभा को बंगाल में करते हैं तो इससे mamata banerjee और उनके वोट बैंक को खतरा उत्पन्न हो सकता है। लेकिन जिस तरीके से mamata banerjee ने ये सीधे तौर पर कहा है कि नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जो प्रतिमा का आज लोकार्पण होने वाला है उसको लेकर के कि मैं उनकी बंधुआ मजदूर नहीं हूं, तो इसको लेकर भी लोग सोशल मीडिया पर ट्रोल करते हुए उन्हें नजर आ रहे हैं और ये कह रहे हैं कि उन्हें इस तरीके से केंद्र सरकार को जवाब नहीं देना चाहिए। आपकी इस खबर पर क्या राय है हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। आगे की और भी अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।